बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉवल है The Sexiest Vampires episode 5। अंधेरे जंगल में वो हर जगह भाग भाग कर अपनी जान को तलाश कर रहा था। स्नो फॉलिंग भी शुरू हो चुकी थी। वो डर रहा था कि वो लड़की कहाँ जा सकती है। Long coat, black pant, gym जाने से बॉडी भी अच्छी खासी थी। चेहरे पर बाल कनपट्टी की दोनों साइड पर गिरे पड़े थे, जो थोड़ा सा आंखों को छुपा जाते। इसने देखा कि सर्दी से कांपता वजूद एक दरख्त के नीचे सर्दी से बेहाल पड़ा था। इसकी हालत इस कदर सीरियस थी जैसे कुछ देर और रही तो मर जाएगी। वो भागकर अपना लॉन्ग कोट उतारता इसको कवर करते सुर्ख सफ़ेद चेहरे पर होले से थपथपी दे रहा था। जब कुछ भी न महसूस किया तो फ़ौरन अपनी गोद में उठाकर इसको घर की तरफ ले गया। ब्रेंडा को सस्पेंस हो रहा था कि आगे क्या होगा। वो इसको मज़ीद पढ़ना चाहती थी, मगर शोर की वजह से वो बुक से ध्यान हटा गई क्योंकि कुछ लड़कियां इसकी तरफ आ रही थी। इसने इस बुक को छुपाकर अपने बैग में डाला और किसी ऐसी जगह पर जाकर इसको मज़ीद आगे पढ़ना चाहा जो खामोशी से भरी हो, मगर क्लास बेल सुनते वो मायूसी सा चेहरा बनाकर वहाँ से चली गई। क्लास का लेक्चर लेने के बाद वो सीधा घर जाकर इसको पढ़ना चाहती थी। इसने यूनिवर्सिटी से बाहर रुख किया और चलने लगी। वो माइकल से इस कदर नफ़रत महसूस कर रही थी जैसे जान से मार देगी। वो इसको ही सोचती सोचती चल रही थी जब ब्लैक कलर की बीएमडब्ल्यू कार इसके पास आकर रुकी। अंदर आओ, तुम्हें घर छोड़ आता हूँ। शीशा नीचे होने पर सामने सैम नजर आया। नहीं, मैं चली जाऊंगी। ब्रेंडा ने इग्नोर किया। सैम ने बाहर निकलकर इसका बाजू पकड़ा। फ्रेंड बनाया है तो बात भी मान लिया करो। ब्रेंडा को कार के अंदर बिठाता वो ड्राइविंग सीट संभालता है। अब क्या हुआ है जो मुंह बनाकर बैठी हो? हाँ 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 कुछ नहीं, ब्रेंडा ने उलझ कर कहा। ओके लिसन, मुझे तुमसे बात करनी है। ब्रेंडा ने सैम की तरफ तवज्जो की।
मुझे पता है कि तुम्हें ये अच्छा नहीं लगेगा, मगर क्या तुम आज रात मेरे साथ एक पार्टी पर चलोगी? ब्रेंडा का मुँह खुला का खुला ही रह गया। यार ऐसे क्या देख रही हो, वहाँ पर मेरी फैमिली होगी, इसलिए ओवर मत मुँह खोलो, तुम्हें अच्छा लगेगा मिलकर। सैम की बात पर ब्रेंडा चौंकी। बट सैम, वो तुम्हारी फैमिली की पार्टी है, मतलब कि मैं वहाँ पर क्या करूँगी? ब्रेंडा ने भी इनकार की सूरत में कहा। ओके, ठीक है, तुम मत आना। सैम ने थोड़ा सा माइंड किया। अच्छा सोचूँगी, तुमने मेरी हेल्प की सिर्फ इसलिए क्योंकि ये लड़की किसी का एहसान नहीं रखती, वो अपनी तरफ इशारा करती कहती है तो सैम मुस्कुराते ड्राइविंग में मसरूफ़ हो जाता है। माइकल ने गाड़ी को इनकी गाड़ी से ऐसे गुजारा जैसे अभी हिट करेगा। ब्रेंडा और सैम ने ये नोट किया था, जबकि सैम को गुस्सा इतना आया कि इसने गाड़ी ही रोक दी। हाय you bastard, Sam ने चीखते कहा तो माइकल भी कार को रोकता बाहर निकला। I did not hear what you said. Michael ने फूल मूड में इसको इग्नोर करते अपने चेहरे पर मासूमियत सजाई। Looks like you are going to be blind in love. Michael ने सुनते सैम के सामने अपना रुख किया। वो बहुत गुस्से में लग रहा था, जैसे इसको छोड़ दे छोड़ेगा नहीं। ब्रेंडा को सब बिगड़ते नजर आ रहा था। इसने गाड़ी से बाहर रुख किया। I think so about you. Michael ने गर्दन टेढ़ी कर तंज़न मुस्कुराहट से बाहर आती ब्रेंडा की तरफ देखा। ये अल्फाज दोनों के लिए थे जो सैम को अच्छे से समझ आ गए। सैम। ब्रेंडा ने सैम की तरफ जाना चाहा जो इसको कमर दिखाकर खड़ा था। I am blind in love but you are deaf. Michael ने हंसते सैम पर तंज किया।
मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा माइकल। सैम ने माइकल को कॉलर से पकड़ा तो ब्रेंडा को डर लगने लगा। Please don't do anything wrong with your new friend. Michael ने ब्रेंडा को आंख मारते कहा। ब्रेंडा ने अपना मुंह खोला। इसने माइकल से ये उम्मीद नहीं रखी थी। For which you grabbed my collar? Michael ने यकदम इसका हाथ अपने कॉलर से उठाकर एक पंच दे मारा। सैम का चेहरे से खून रिसने लगा। ब्रेंडा ने जल्दी से सैम का बाजू पकड़ा। प्लीज़ सैम, यहाँ से चलो। वो इसका हाथ पकड़ती वहां से कार के पास लाई, जबकि सैम की यह हालत थी कि एक जंग अज़ीम हो जाए माइकल के साथ, मगर वो ब्रेंडा के सामने नहीं करना चाहता था। माइकल आंखें छोटे करता ब्रेंडा को घूर रहा था। वो टस से मस ना हुआ। सैम ने गाड़ी स्टार्ट की और वहां से चले गए, जबकि माइकल भी वहां से चला गया। वो अब चार्ली से मिलना चाहता था। वो पंद्रह मिनट में चार्ली के घर पर था। कैसे हो तुम? चार्ली आज लीव पर हो। सब खैर? माइकल ने वाइन पीते कहा। वो सोफे पर बैठा टांग पर टांग रख चुका था। हम ठीक हूँ, बस दो दिन की लीव है। मंडे को ज्वाइन करूंगा लेक्चर्स। वैसे तुमने मुझे मिस किया? चार्ली ने बुक की दीवार से एक किताब उठाते इसके पास सोफे पर बैठते कहा। नो नो, तुम कौन सा मेरी गर्लफ्रेंड हो जो मैं तुम्हें मिस करूंगा? माइकल ने अजीब सी शक्ल बनाई तो चार्ली का कहका लगा। अब ऐसा भी नहीं है। वैसे अगर मेरी वाइफ को पता चला तो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगी। माइकल ने वाइन का ग्लास रखते अब सीरियस होना चाहा। लिसन, मुझे कुछ बात करनी है। कुछ अजीब सा फील हो रहा है आजकल। अभी कल मैंने ऐसा फील किया जैसे मेरा दिल धड़का हो, एक बीट मिस हुई थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये कैसे हो रहा है, मगर यार। चार्ली सुनते हैरान हुआ, मगर इसकी आधी बात काटने पर परेशान। मगर क्या? वो बेचैनी से बोला। मेरी पावर कम हो रही है। क्या मुझे किसी इंसान का खून नहीं मिल सकता?
चार्ली ने कुछ सोचा तो जवाब दिया। हम आज रात पार्टी है तुम्हारे डैड की तरफ से। एक नया vampire जो आ रहा है हमारे गिरोह में, इसलिए वहां पर insan भी होंगे, तो तुम वहां से कोई बंदोबस्त कर लेना अपना। मगर कौन आ रहा है हमारे गिरोह में? माइकल ने सवाल किया। पता तो मुझे भी नहीं, बस ये पता है कि पार्टी खास तुम्हारे डैड ने अरेंज की है। माइकल इससे आगे मजीद कुछ भी नहीं सुनना चाहता था। वो बोर बसा हो गया था। मुझे कुछ काम है। माइकल ने रुख बाहर किया और वहां से चला। चार्ली ने भी रोकने का इसरार न किया और उठकर बेला के कमरे में आया। वह इस वक्त बाथ में शावर ले रही थी। आराम से बेड क्राउन से टेक लगाता वो पुरसकून अंदाज में बैठा। काफ़ी इंतज़ार करने के बाद जब वो बाहर न आई तो चार्ली उठकर बाथ के दरवाजे के पास गया। बेला, बेला, क्या तुम ठीक हो? इसने अभी इतना ही कहा था, वो दरवाज़ा खोल बाहर आती है। मुझे लगा जैसे तुम जवाब नहीं दे रही, बस इसलिए आवाज़ दी थी, मगर तुमने आगे से जवाब क्यों नहीं दिया? चार्ली ने कदम आगे बढ़ाते पूछा तो बेला वापस बाथ में चली गई। बेला, क्या हो गया है तुम्हें? वो गिरने वाली थी पाँव इनबैलेंस होने से। चार्ली ने इसका हाथ पकड़कर संभालते पूछा। नहीं, कुछ भी तो। जल्दी से हाथ छुड़वाती वो बोली। नहीं, मुझे तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही है। चलो मेरे साथ, तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाऊं। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बस तुम मेरी ज़्यादा टेंशन ले रहे हो। चार्ली ने इसको ले जाकर बेड पर बिठा दिया और खुद ज़मीन पर बैठता सर उठाया। मुझे पता है कि तुम्हें ये सब फेस करना बहुत मुश्किल लग रहा है, मगर मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं रख सकता, इसलिए ये सब किया। अब चाह कर भी तुम पहले जैसी नहीं बन सकती। हमेशा मेरे जैसी एक vampire रहोगी। बेला आखिरी लफ्ज़ पर मोहब्बत बरसाते वो बोला था। बेला ने चार्ली को कंधों से पकड़कर अपने पास बिठाया। बेशक वो भी चार्ली से मोहब्बत करती थी, इसलिए ही तो इसने ये रास्ता चूज़ किया, वरना जो भी तो वो भी तो पहले insan ही थी। ऐसी बात नहीं है चार्ली, मैं बिल्कुल खुश हूँ। हाँ, फैमिली की याद आती है जो मेरे पास नहीं।
मगर तुम तो हो ना मेरे पास और यही काफ़ी है मेरे लिए, इसने चार्ली के हाथ पर लब रखते कहा। तो चार्ली ने एक लंबा सांस भरा। वो खुद तक पुरसकून हो गया था। Thanks my love. इसने बेला को सीने से लगाकर कहा। मैं सोच रहा था कि कल से यूनिवर्सिटी ही चले जाते हैं, क्योंकि तुम तो जो मैं चाहता हूँ वो होने नहीं दोगी और घर पर ऐसा मुंह बनाकर घूमती हो, न जाने कितना जुल्म करता हूँ मैं तुम पर। चार्ली ने इसके कान की लू को काटते कहा। ऐसा तो कभी नहीं भी नहीं होगा। वो चार्ली को धक्का देती उठ खड़ी हुई। चार्ली भी फौरन से इसकी कलाई पकड़ते रोकता है। हम बाहर जा रहे हैं। आधे घंटे तक रेडी रहना, कुछ स्पेशल है तुम्हारे लिए। इसने कहते बेला के खुले लबों पर लब रखते मोहब्बत से लमस दिया। बेला ने आंखें बंद कर ये महसूस किया। होले से कैद से आज़ादी देते वो इसके लब के किनारे पर अंगूठा रखते सहलाता है। ओके, रेडी रहना। वो कहते चला गया। बेला वहीं की वहीं हैरान रही। वो एक अंधेरे कमरे में दाखिल हुआ तो सिसकियों की आवाज़ ने इसका इस्तकबाल किया, जो इसको हमेशा शदीद गुस्सा दिलाते थे। वो सामने फर्श पर बैठी मुंह घुटनों में छुपाए लड़की के पास फर्श पर बैठा। I really hate your tears. इसने सामने लड़की का चेहरा अपनी शहादत की उंगली ठोड़ी पर रखकर ऊपर अपनी जानब किया। You know I have to drink your blood. इसके चेहरे पर झुकता वो आंखें सुरख कर गया। वो इसको vampire शेप में देखकर डरी थी, थोड़ी सी खौफ से पीछे जाने पर। इस लड़के ने यकदम चीख कर इसको शानों से पकड़कर खड़ा करते अपने सीने पर झुकाया। डर क्यों रही हो? जान थोड़ी ना लूंगा तुम्हारी, बस तुम्हें चुप करवाने के लिए ऐसा कहा। माय लव। वो जो अभी सिसकियों से रो रही थी, अब यकदम चुप हुई। इसने एक ही लम्हे में इसको अपनी गोद में उठाया। इस वक्त इस लड़की का चेहरा खौफ के मिले जुले तासरात से सुरख पड़ चुका था। वो दोनों ही हुस्न के मामले में बेहद प्यारे थे, मगर फ़र्क ये था, एक इंसान तो दूसरा vampire था।
आहिस्ता से बेड पर लिटाते इसने झुककर कान में सरगोशी नुमा कुछ कहना चाहा तो वो खौफ से बेड ग्राउंड की तरफ जा रही थी जब इसने यकदम छय मारकर अपना साया इस पर किया। Tonight we will both sleep together because I want peace near you. इस कदर सख्त अल्फाज थे जो इसके अंदर अंदर तक खौफ डाल गए। अपनी आंखों को बंद करती वो खौफ से बेडशीट को सबसे पकड़ती है। प्लीज़ डैन। इसने मज़ाहमत करते कहा तो डैन मुस्कुराया। Yes my wife. सुज़ैन के हलक से नीचे थूक तक नहीं जा रही थी जब इसने सामने शर्ट को शर्ट के बटन खोलते देखा। डैन ने झुककर अपना चेहरा इसकी आंखों में गाड़ा। प्लीज़ डैन, मुझे माफ़ कर दो, आज के बाद घर से बाहर नहीं जाऊंगी। सर्दी से कपकपाते होंठ मुश्किल से लफ्ज़ अदा कर रहे थे। गलती ये नहीं कि तुम घर से बाहर गई, गलती ये थी कि तुम मुझसे दूर गई। मैं उनमें से नहीं जो दूर जाने पर सज़ा दे, क्योंकि मुझे सिर्फ मोहब्बत आती है। अगर आज के बाद ऐसी हरकत की तो मोहब्बत की सज़ा दूंगा। इसने उंगली को लब पर रखते रुख गर्दन पर किया। वो इसके गाल पर लब रखता छूकर सुज़ैन की जान पर दहशत दिखा रहा था। सुज़ैन की सांस फूल गई थी। इसने अपनी शर्ट के बटन वहीं पर छोड़कर बेड की दूसरी साइड पर गिरने के से अंदाज में लेटा। सुज़ैन अभी तक कांप रही थी ठंड से। डैन ने इसको भींच कर अपनी बाहों में कैद किया। इधर आओ मेरे पास। इसको अपने में खींच कर वो ज़ोर से खुद में भींच कर दिया। सुज़ैन ने सुकून का सांस लिया कि आज के बाद कभी घर से बाहर नहीं जाएगी। लिसन। डैन ने इसके गाल पर हथेली रखी। मुझसे दूर मत जाना आज के बाद। तुम अगर जान लेती कि मेरी हालत क्या थी तुम्हारे बगैर तो तुम कभी ना जाती यहाँ से। झुककर पेशानी को चूमते वो भारी आवाज़ में बोला। सुज़ैन ने पलकें झुकाई। डैन ने मज़ीद खुद में इसको समेट लिया। खामोशी थी दोनों में। सुजैन का दिल किसी बिजली की रफ्तार से धड़क रहा था, जो डैन ने सुन लिया था। वो इसकी दिल की कैफियत से वाकिफ था। उफ, मुझे क्या हो रहा है? ब्रेंडा ने मुंह पर हाथ रखा। वैसे ये vampire होता क्या है? मुझे जानना है, ये कहानी सबसे अलग है। मैं इसको मज़ीद पढ़ूंगी, मगर अभी थक गई हूँ। ब्रेंडा ने इसको वहीं पर बंद किया, क्योंकि इसको पढ़ते पढ़ते नौ बज चुके थे। इसने लेटते अंगड़ाई ली, कहानी तो बहुत मज़े की लग रही थी, बाकी कल पढ़ूंगी। अभी इसको संभाल कर रख लेती हूँ। इसने उठते बुक को वापस अपने बैग में डाला। जब अचानक इसको सैम की बात याद आई। उफ, मैं कैसे भूल सकती हूँ, आज तो सैम ने पार्टी पर बुलाया है। वो अफसोस करती अपने सर, सर पर हाथ रखती है। क्या मैं जाऊं? वो खुद से बहाने बनाती इनकार कर रही थी। ब्रेंडा, ब्रेंडा, तुम अभी तक सोई नहीं? लेजा मैडम ने ब्रेंडा की आवाज़ सुनी तो कमरे में दाखिल हुई। मम्मा, कैसे सो जाऊं, मेरे फ्रेंड की पार्टी है, इसने बड़े इसरार से बुलाया है मुझे, इसलिए मैं तैयार हो रही हूँ, ग्यारह बजे आ जाऊंगी। ब्रेंडा जल्दी बेड से उठती कहती है। मगर ब्रेंडा, टाइम देखो, अकेले कैसे जाओगी? अपनी माँ को परेशान देख इसने पीछे मुड़कर दांत दिखाए। मम्मा, क्या आपको मेरी प्यारी प्यारी सी दो टांगें नज़र नहीं आती? इनसे चलकर जाऊंगी, और वैसे भी आप मुझे लेट करवा रही हैं। ब्रेंडा, तुम यूनिवर्सिटी जाकर ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हो, कोई अच्छा सा लड़का देखकर तुम्हारी वेडिंग करती हूँ। ब्रेंडा ने सुना तो बड़ा सा मुंह बनाया। मैं तो अभी बिल्कुल भी आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। अगर कोई लड़का पसंद है तो मुझे बता दो। ब्रेंडा जल्दी से अपनी माँ के पास आती इनको हक करती है। सचमुच मम्मा, मैं तो उसके साथ जाऊंगी जो अकेला रहता हो, ना कोई बहन हो ना कोई भाई हो, अच्छा खासा अमीर हो, और वो आपको भी साथ रखे, वरना आप कर लो वेडिंग। लेजा मैडम कितनी ही सीरियस होकर सुन रही थी। जब आखिरी बात पर इन्होंने गुस्सा किया, मगर ब्रेंडा को मालूम था कि अच्छे जूते पड़ेंगे, इसलिए वहां से बाहर भागी। गॉड, मेरी बच्ची की हिफाजत करना। दिल पर हाथ रखती वो प्रेयर कर रही थी। सफ़ेद बंद बूट, ऊपर सफ़ेद डाली शर्ट और ब्लू जीन्स, बाल को आज़ाद छोड़ी मिरर के सामने खड़ी होती वो होंठों पर हल्का सा लिप ग्लोस लगाकर लब को दबाती यकदम खोलती है। मेकअप को लास्ट टच देती वो अपना फ़ोन उठाती कमरे से बाहर निकली। ओके मम्मा, मैं जा रही हूँ, आप अपना ख्याल रखना, रात को ग्यारह बजे आ जाऊंगी। गुड बाय मेरा बेबी। लेजा जो बाहर ब्रेंडा का वेट कर रही थी इसके आने पर ब्रेंडा इनके गालों को सुहलाती वो प्यार से बोली थी।
अच्छा अच्छा ज़्यादा ज़रूरत नहीं, जल्दी आ जाना। इसने नोट किया कि वहाँ पर एक स्याह कार आती है। ब्रेंडा ने कार से बाहर निकलते माइकल को देखा। हाय आंटी, कैसी हैं आप? मैं ब्रेंडा का फ्रेंड हूँ। बड़े ही प्यार से कहते वो लेजा मैडम के पास आया। ब्रेंडा का दिल किया कि इसका गला दबा दे। नहीं मम्मा, ये जू। रुक जाओ ब्रेंडा, मुझे पता है तुम लेट हो रही हो, इसलिए ही आया हूँ। आंखें दिखाते वो ब्रेंडा को देखता है। लेजा मैडम हैरान थी इस लड़के पर। आंटी, आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकती हैं, ब्रेंडा बहुत ही अच्छी लड़की है, हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, आपने काफ़ी अच्छी बातें सिखाई हैं इसको। माइकल थप्पड़ का सीन याद करता झूठी तारीफों के पुल बना रहा था। ब्रेंडा ने सबसे तंग आकर माइकल को आंखें दिखाई तो माइकल ने आंख मारी ब्रेंडा को। शदीद गुस्सा आ रहा था। लेजा मैडम तो अपनी बेटी की हरकतें ही देखकर शर्मिंदा हो रही थी, जो आंखें निकाल कर खड़ी थी। मम्मा ये लड़का, वो कुछ कहती फिर से माइकल बोल पड़ा। हाँ हाँ कोई ज़रूरत नहीं thanks कहने की, मुझे पता है मैंने तुम्हारी बहुत बार मदद की है, इसलिए तुम मेरी तारीफ़ करना चाहती हो, बस बस। वो हाथ के इशारे से इनकार कर रहा था, जबकि ब्रेंडा का ये हाल था कि हाथ से इसका गला दबा दे, जैसे इसने ब्रेंडा का दबाया था। ओके आंटी, फिर हम चलते हैं, पार्टी से लेट हो रहे हैं, आप टेंशन मत लें, मेरा अब से आना जाना है इस कैफ़े में, मगर खैर मैं इसको छोड़ भी जाऊंगा। एक नज़र कैफ़े पर डालता वो बात लंबी कर कहता है। चलें बाय आंटी। ब्रेंडा का हाथ आगे बढ़कर थामते वो ज़बरदस्ती इसको साथ ले जा रहा था, जबकि एक हाथ से पीछे मुड़कर वो लेजा मैडम को बाय कर रहा था। ब्रेंडा ने हाथ छुड़वाने की कोशिश की, मगर माइकल ने भी गाड़ी के पास आते हाथ आज़ाद किया। चलें ब्रेंडा। डोर खोले वो कहता है। कितने घटिया लड़के हो तुम, ज़रा भी शर्म नाम की चीज़ है तुम में। मेरी मम्मा को क्या कहते रहे हो? क, क। वो बोलती बोलती रुकी जब माइकल ने मुस्कुराते चेहरे पर सख्त तासरात डाले। क्या नहीं कि मैंने तुम्हारी हेल्प? हाँ बताओ, चलो अंदर बैठो।
दरवाजे के अंदर सीट पर इशारा करते वो कहता है। ब्रेंडा ने एक नज़र अपनी माँ की तरफ देखा जो इनको ही देख रही थी। इसने मज़ीद कुछ ना कहना चाहा और बाद में माइकल से निपटने का सोचती वो चुपचाप गाड़ी में आकर बैठी। माइकल ने ड्राइव सीट संभाली। माइकल गाड़ी रोके अभी ब्रेंडा ने गुस्से से कहते शीशे के गिलास को नीचे करना चाहा तो माइकल ने स्पीड और तेज़ की। अंधेरी रात में वो सुनसान सड़क पर गाड़ी चला रहा था। चुप करके बैठ जाओ वरना बाहर फेंक दूंगा। ब्रेंडा को लगा कि थोड़ी सी तमीज़ आई होगी आई होगी इसमें, मगर ये सुन इसने तैश दिखाया। क्या सुनाई नहीं दे रहा? कार रोको वरना मैं सच्ची में जो करूंगी वो बहुत बुरा होगा। माइकल ने इग्नोर करते म्यूजिक ऑन किया। क्या बहरे हो गए हो तुम? इसकी तरफ रुख करती वो ऊंचा बोली। माइकल ने हैंडल का रुख बदला तो वह सीट के पीछे लगी। बस बहुत हो गया। ब्रेंडा कहती दरवाज़ा खोलने की कोशिश करती ही है कि तभी माइकल ने इसका बाजू खींच एक ही हाथ से हैंडल पर जोर लगाते कार को घुमाकर रोका था। मरना है तो जल्दी मरो, मगर अभी तुम मेरे साथ पार्टी पर जा रही हो, इसलिए चुप करके बैठ जाओ। माइकल ने दांत पीसते कहा। ब्रेंडा तो इस पल की ही खामोश थी जब माइकल ने इसको खींचकर अपने करीब किया था। वापिस सीधा होते वो फिर से ड्राइव करना चाहता था। ब्रेंडा ने हाथ के इशारे से इसको बिल्लियों की तरह म्याऊं म्याऊं किया। अब शोर किया तो तुम्हारा खून पी जाऊंगा। ब्रेंडा की हरकत को नोट करता वो बोला। कितना बदतमीज है, अजीब मखलूक। ब्रेंडा ने भी इसकी बात न मानी। वो खामोश रहने वालों में से कहाँ थी। चोरी चोरी नज़रों से इसने माइकल को देखा। ब्लैक शर्ट और ब्लैक ही पैंट शर्ट के बाहर लॉकेट नज़र आ रहा था। आंख में इसने ब्लू लेंस लगाए थे जो वो तब से लगा रहा था जब से यूनिवर्सिटी ज्वाइन की थी। जो भी हो वो आज प्यारा लग रहा था। इसने हर नक्श को देखते देखते नज़र इसके जुदा लबों की तरफ कर देखा, तभी कुछ याद आया जो इसको पानी पानी कर गया। वो किस वाला सीन याद कर गई थी जब ड्रिंक कर ऐसा किया था। नहीं, चीख चीख वो सर को झटकती अजीब ही सी हरकतें कर रही थी। क्या हुआ है तुम्हें? माइकल ने इसकी तरफ देखा। भाड़ में जाओ, ब्रेंडा ने कहते चेहरा दूसरी तरफ किया। माइकल इस लड़की को कभी नहीं समझ सकता था। वो नफ़ी में सर हिला गया। क्या सचमुच ऐसा किया था मैंने?
फिर से चोरी नज़रों से इसने माइकल की तरफ देखा। एक बार ही देख लो। माइकल की आवाज़ सुन वो वापस चेहरा करती है। अपने होंठों पर उंगली रखती वो फिर से माइकल की तरफ देखती है, जबकि इस बार आंखें छोटी थी, जैसे किसी जासूस की तरह देख रही हो। क्या तुमने मुझे किस किया था? वो सीधा ही सवाल पूछ गई। ओ अच्छा, तो तुम्हें याद आ गया। मैं तो इंतज़ार में था कि कब तुम्हें याद आएगा। ब्रेंडा का इसकी हठ धर्मी पर दिल किया मुंह नोच ले। मैंने कुछ नहीं किया था। वो तुम ड्रंक थी, इसलिए ये हरकत कर गई। मुझे लगता था कि ऐसे कामों में लड़के पहल करते हैं। बट thanks, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। माइकल ने हंसते कहा था। ब्रेंडा क्या कहती जब खुद ही वो ऐसा कर गई थी। खामोशी से इसने रुख बदला और अब माइकल की तरफ ना देखा। जब इंसान खुद ही ऐसी हरकतें करे तो दूसरों पर भी इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए।